हेलो स्टूडेंट, आज का हमारा टॉपिक है हार्ट अटैक। तो हार्ट अटैक के बारे में आज हम लोग जानेंगे कि हार्ट अटैक आता कैसे, क्यों आता है और आजकल की यंग जनरेशन में हार्ट अटैक के चांसेस बहुत ही ज़्यादा बढ़ गए हैं। हार्ट अटैक किन कारणों से होता है, इन सभी चीज़ों के बारे में हम लोग इस वीडियो में जानेंगे, ठीक है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, लास्ट तक देखिए, तभी आप हार्ट अटैक के बारे में समझ पाएंगे। तो बेसिकली हार्ट अटैक होता कैसे है, तो हमारा जो हार्ट होता है उस हार्ट का फंक्शन क्या होता है, मतलब जो हमारा हृदय होता है उसका फंक्शन क्या होता है। तो हमारे हार्ट का फंक्शन होता है पूरे बॉडी में ब्लड को सर्कुलेट करना, ठीक। हार्ट क्या करता है भाई, हार्ट पूरे बॉडी से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लेता है। कहाँ पर लेता है, तो ये आता है कहाँ पर, राइट एट्रियम, ठीक है, राइट एट्रियम में आता है। राइट एट्रियम से फिर कहाँ आता है, राइट वेंट्रिकल में डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है। और फिर यहाँ से पूरा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड का मतलब होता है अशुद्ध रुधिर, ठीक है। तो यहाँ से ये फिर लंग्स में चला जाता है। तो लंग्स में क्या होता है, लंग्स में ये ब्लड प्योर हो जाता है, मतलब ऑक्सीजनेटेड हो जाता है। और ऑक्सीजनेटेड होने के बाद में ये कहाँ आता है, ये आता है हमारे लेफ्ट एट्रियम में, और लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल में जाता है, ठीक है। और फिर यहीं से रुधिर हार्ट क्या करता है, उस ऑक्सीजनेटेड यानी शुद्ध रुधिर को पूरे शरीर में जितने भी हमारे अंग हैं, ऑर्गन्स हैं, वहाँ तक पहुँचा देता है। तो ये काम होता है हार्ट का। तो जैसे सभी जितने भी ऑर्गन्स होते हैं हमारे बॉडी में, उन सभी को जिंदा रहने के लिए क्या चाहिए, ऑक्सीजनेटेड ब्लड चाहिए, मतलब ब्लड और उसके साथ में ऑक्सीजन, इसीलिए उसको बोलते हैं हम लोग ऑक्सीजनेटेड ब्लड यानी शुद्ध रुधिर। तो वैसे ही क्या होता है, जैसे पूरे शरीर के अंगों को चलाने के लिए ब्लड, ब्लड चाहिए, वैसे ही हमारे हार्ट को भी चलने के लिए या जिंदा रहने के लिए भी क्या चाहिए, ऑक्सीजनेटेड ब्लड यानी शुद्ध रुधिर की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। अब देखो, जो हार्ट में यानी जो हमारे हृदय में ब्लड सर्कुलेशन होता है वो कोरोनरी सर्कुलेशन होता है, ठीक है। हार्ट में हमारी कोरोनरी आर्टरी पाई जाती है और कोरोनरी वेंस पाई जाती हैं। कोरोनरी आर्टरी क्या करती है, कोरोनरी आर्टरी, कोरोनरी आर्टरीज, हार्ट को प्योर ब्लड यानी ऑक्सीजनेटेड शुद्ध रुधिर हार्ट को पहुंचाती हैं। और यहीं पर कोरोनरी वेंस पाई जाती हैं जो हार्ट से डीऑक्सीजनेटेड मतलब गंदा वाला जो ब्लड होता है उसको बाहर लेके जाती हैं। लेकिन अब समस्या आ गई हमारे हार्ट अटैक की, क्यों होता है, ठीक। तो आजकल अगर हम बात करते हैं, अगर हम मेल की बात कर लेते हैं, मेल का मतलब किसी आदमी में बात कर लेते हैं, तो 45 साल की उम्र में उसमें हार्ट अटैक के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। वहीं पर फीमेल में बात कर लेते हैं, अगर हम फीमेल की बात कर लेते हैं तो फीमेल में जो हार्ट अटैक के चांस रहते हैं वो ज़्यादातर 55 मतलब 55 साल की उम्र में हार्ट अटैक के चांसेस ज़्यादा रहते हैं फीमेल्स में।
फीमेल की अपेक्षा मेल में हार्ट अटैक के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, यानी मेल में हार्ट अटैक ज़्यादा आते हैं, फीमेल्स में हार्ट अटैक थोड़ा कम चांसेस रहते हैं, ठीक है। लेकिन हार्ट अटैक आता क्यों है, कैसे हमारा हार्ट रुक जाता है? तो हार्ट अटैक बेसिकली तब आता है जब हमारा, हमारे हार्ट को ऑक्सीजनेटेड ब्लड की सप्लाई रुक जाती है, ठीक है। जब ब्लड, जब हमारे हार्ट यानी हमारे हृदय को शुद्ध रुधिर नहीं मिलता, यानी ऑक्सीजनेटेड ब्लड नहीं मिलता, तो उस कंडीशन में जो हमारा हार्ट होता है वो काम करना बंद कर देता है। अब हार्ट एक पंप की तरीके से काम करता है, जैसे इंजन में पंप लगा होता है, ठीक है। तो अगर पंप ही हमारा इंजन में काम करना बंद कर दे तो क्या पूरा इंजन चलेगा? नहीं चलेगा। तो वैसे ही हमारा हार्ट होता है, अगर हमारा हार्ट ही काम करना बंद कर देगा तो हमारे बॉडी के जितने भी ऑर्गन्स हैं वहाँ तक ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैसे पहुँचेगा? तो जब ऑक्सीजनेटेड ब्लड नहीं पहुँचेगा तो हमारा हार्ट क्या हो जाएगा? डेड हो जाएगा। तो हार्ट अटैक आता कैसे? तो देखो, आजकल हम जितनी भी फैटी चीज़ें खाते हैं, ऐसी चीज़ें जिसमें कोलेस्ट्रॉल हो, कोलेस्ट्रॉल का मतलब जिनमें फैट हो, ठीक है, तो वो चीज़ें हम खाते हैं और वर्कआउट कम करते हैं, ठीक। जैसे देखा, अच्छा कोलेस्ट्रॉल पाया किसमें जाता है? तो कोलेस्ट्रॉल उन चीज़ों में पाया जाता है जिसमें क्या होता है, चिक, जो चिकनी चीज़ें होती हैं, ऑयली चीज़ें होती हैं। जैसे आप बहुत ही ज़्यादा मात्रा में डालडा खा रहे हैं, बहुत ही ज़्यादा मात्रा में घी खा रहे हैं, है ना, बहुत ही ज़्यादा मात्रा में ऑयल वगैरह खा रहे हैं, तो इन सब चीज़ों को खाने से हमारे शरीर में क्या होता है, कोलेस्ट्रॉल की मात्रा धीरे-धीरे बढ़ती रहती है। कोलेस्ट्रॉल को कम कैसे कर सकते हैं? अब देखा होगा कि गांव के लोग भी, गांव के लोग बहुत ही ज़्यादा घी वगैरह खाते हैं और शहर के लोग भी घी वगैरह, घी हो गया या फैटी चीज़ें खाते हैं। लेकिन शहर के लोगों में फैटी चीज़ों का रीज़न क्या होता है कि वो फैटी चीज़ें खाने के बाद उनका वेट वगैरह बहुत ही ज़्यादा बढ़ने लगता है। लेकिन गाँव के लोग सुबह शाम घी खाते हैं, लेकिन उनमें फैट वगैरह कम आ, होता है। रीज़न क्या है? क्योंकि गांव के लोग क्या होते हैं, खेती किसानी का काम करते हैं। तो जब खेती किसानी का काम करते हैं तो जितनी फैट हमारे शरीर में क्या होती है, स्टोर होती है। अब जब हम बहुत ही ज़्यादा वर्कआउट करते हैं तो वो फैट क्या होती है, एनर्जी के फॉर्म में बॉडी में टूट जाती है और एनर्जी के फॉर्म में बॉडी उसे यूज़ कर लेती है। लेकिन अगर हम कोलेस्ट्रॉल वाली चीज़ें ले लेते हैं, बहुत ही ज़्यादा खाते हैं, लेकिन हम वर्कआउट ज़्यादा नहीं करते, तो वो हमारे शरीर में क्या होती है, जमा होती रहती हैं, ठीक है। तो सबसे बड़ी चीज़ है कि हमारे शरीर का मोटापा, यानी हमारा शरीर बहुत ही ज़्यादा मोटा होना, हमारे शरीर का वेट बढ़ना, तो ये एक समस्या होती है हमारे हार्ट अटैक में। तो आइए देखते हैं हम हार्ट अटैक होता कैसे है। देखो, जब हमारे हार्ट में को कोरोनरी सर्कुलेशन होता है, ठीक है, कोरोनरी सर्कुलेशन का मतलब हार्ट का अपना सेल्फ एक सर्कुलेशन होता है जिसके द्वारा बाहर ऑक्सीजनेटेड ब्लड यानी शुद्ध रुधिर हमारे हार्ट तक जाता है, ठीक। अब क्या होता है, जब हम बहुत ही ज़्यादा मात्रा में क्या होता है ऑयली चीज़ें, फैटी चीज़ें खा लेते हैं, तो क्या होता है कि वो कोलेस्ट्रॉल हम धीरे धीरे हमारी जो कोरोनरी आर्टरीज़ होती हैं उन कोरोनरी आर्टरीज़ में जमा होने लगता है, ठीक। जैसे हम मान लेते हैं कि ये हमारे हार्ट की, यहाँ से बना लेते हैं, ये हमारे हार्ट की कोरोनरी आर्टरी है, ठीक है, कोरोनरी आर्टरी है, ठीक, ये कोरोनरी आर्टरी हमारे हार्ट में। तो जब हम बहुत ज़्यादा वर्कआउट नहीं करते हैं, लेकिन हम कोलेस्ट्रॉल वाली चीज़ें बहुत या फैटी चीज़ें या ऑयली चीज़ें बहुत ही ज़्यादा मात्रा में खाते हैं, ज़्यादा क्वांटिटी में खाते हैं, तो उस कंडीशन में क्या होता है कि इस कोरोनरी आर्टरी में यहाँ पर धीरे धीरे कोलेस्ट्रॉल क्या होता है, जमने लगता है, ठीक है, कोलेस्ट्रॉल जमने लगता है। तो पहले तो थोड़ा जमता है, लेकिन धीरे धीरे जब हम ज़्यादा चीज़ें, ज़्यादा मात्रा में ये चीज़ें खाते हैं तो कोलेस्ट्रॉल बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर जम जाता है। तो जब कोलेस्ट्रॉल बहुत ही ज़्यादा जम जाता है तो यहाँ पर देखो इस रास्ते को बिल्कुल ये क्या करता है, एक कंडीशन ऐसी आएगी कि ये कोलेस्ट्रॉल इस रास्ते को यहाँ पर क्या कर देगा, ब्लॉक कर देगा, ठीक है। अच्छा देखो, कोरोनरी सर्कुलेशन में पहले क्या होता था कि ब्लड इधर से आया ऑक्सीजनेटेड, मतलब शुद्ध रुधिर बाहर से आया और हमारे पूरे हार्ट में ऑक्सीजन पहुंचा के फिर से डीऑक्सीजनेटेड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता और फिर बाहर चला जाता। लेकिन अब क्या हुआ कि हमारे शरीर में फैट जम गई या कोलेस्ट्रॉल जम गया, वसा जम गई। तो अब देखो ये वसा क्या करती है कि जो कोरोनरी आर्टरी होती है, यानी जो कोरोनरी धम धमनी होती है, वहाँ पर क्या होता है कि ये वसा धीरे धीरे, यानी ये कोलेस्ट्रॉल धीरे धीरे क्या होता है कि यहाँ पर पूरी तरीके से जम जाता है और फिर इस कोरोनरी आर्टरी को यानी कोरोनरी धमनी को ब्लॉक कर देता है, ठीक है। अब ये ब्लॉक कर दिया, अब जब ब्लॉक कर देगा तो भाई इधर से ऑक्सीजनेटेड ब्लड आ रहा, लेकिन ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड आगे की ओर नहीं जा रहा, ठीक है। तो जब ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड आगे की ओर नहीं जाएगा, इसका मतलब क्या होगा कि ऑक्सीजनेटेड ब्लड हमारे हार्ट को नहीं मिलेगा। तो जब हमारे हृदय को, हार्ट को ऑक्सीजनेटेड ब्लड नहीं मिलेगा तो वो काम कैसे करेगा? वो क्या कर देता है कि काम करना बंद कर देता है, ठीक है। काम करना जब बंद कर देता है तो फिर क्या हो जाता है भाई, जब हमारे हार्ट को ही खाना नहीं मिलेगा तो वो काम कैसे करेगा? तो वो जब काम करना बंद कर देता है तो पूरे शरीर के ऑर्गन तक ब्लड ही नहीं पहुंच पाता, जिससे क्या होता है पूरा शरीर काम करना बंद कर देता और ऐसे में डेथ भी इंसान की हो जाती अगर सही समय पे उसको उपचार ना मिले, ठीक है। अब लक्षण क्या होते हैं जब हार्ट अटैक आते हैं? तो लक्षण क्या होता है कि यहाँ पर चेस्ट में बहुत ही ज़्यादा पेन होना, ये एक लक्षण होता है हमारा हार्ट अटैक का, ठीक है। उसके बाद में क्या होता है कि बहुत ही ज़्यादा पसीना आना, इंसानों को, है ना, बहुत ही ज़्यादा पसीना, बहुत ही ज़्यादा बेचैनी टाइप का फीलिंग आना, तो ये कई सारे लक्षण होते हैं हार्ट अटैक के। बेसिकली हार्ट अटैक हमारा क्या होता है कि जब हमारे हार्ट का ब्लड सर्कुलेशन रुक जाता है, मतलब हार्ट का मतलब जो स्वयं हार्ट का होता है, है ना, जो हार्ट अपने आप को जिंदा रखने के लिए जो कोरोनरी सर्कुलेशन होता है वो रुक जाता है। और वो रुकता क्यों, इसको हमने यहाँ पर डिस्कस कर लिया कि कोरोनरी आर्टरीज में हमारा क्या होता है कि वहाँ पर कोलेस्ट्रॉल यानी चिकनी चीज़ें, फैट वाली चीज़ें बहुत ही ज़्यादा जम जाती, जिससे ऑक्सीजनेटेड यानी शुद्ध रुधिर हमारे हार्ट को नहीं मिल पाता। और जब हार्ट को नहीं मिल पाता तो फिर ये क्या होता है, ये रुक जाता है। और जब ये रुक जाता है तो बॉडी भी हमारी रुक जाती है, मतलब सारे ऑर्गन्स भी रुक जाते हैं। अब हार्ट अटैक जब आए तो हम करें क्या? मान लेते हैं कि हम घर पे हैं तो हार्ट अटैक जिसको आया तो वो अब करे क्या उसको, जब तक हम डॉक्टर के यहाँ लेके जाएंगे तो उसमें क्या करना है, चेस्ट पे आपको ऐसे करके पुशअप करना है, थोड़ा सा दबाना है जल्दी जल्दी, और ज़्यादा नहीं दबाना है, हल्का सा धक्का देना है, ताकि हो सकता हो इसमें कुछ मूवमेंट हो जाए और हमारा हार्ट काम करने लगे। ठीक। दूसरा, हार्ट से बचने के लिए, मतलब हार्ट अटैक से बचने के लिए हमें अपने बॉडी में कोलेस्ट्रॉल को कम करना है। तो कोलेस्ट्रॉल को कैसे कर, कम करना है, तो दवाओं के माध्यम से तो कोलेस्ट्रॉल कम होता ही है, मतलब बहुत सारी मेडिसिन हैं, लेकिन हम नेचुरल तरीके से कोलेस्ट्रॉल को बॉडी से कैसे दूर कर सकते हैं, तो उसके लिए हमें योगा वगैरह करना चाहिए, सुबह रनिंग करनी चाहिए, है ना। तो ये योगा और रनिंग वगैरह करने से हमारे शरीर में कोलेस्ट्रॉल, यानी सुबह सुबह कहीं ना कहीं वर्कआउट आप करिए, शारीरिक परिश्रम करिए। जब आप शारीरिक परिश्रम करेंगे तो आपके शरीर के अंदर जमा हुआ कोलेस्ट्रॉल यानी वसा जो फैट होती है वो क्या होगी, वो टूटेगी। और जब वो टूटेगी तो फिर क्या होगा, जब हमारे शरीर में कोलेस्ट्रॉल ही नहीं होगा तो फिर हमें हार्ट अटैक जैसी समस्याएं नहीं होंगी। ठीक है। तो हार्ट अटैक एक बहुत ही जटिल समस्या हो रही है और आजकल युवाओं में हार्ट अटैक बहुत ही ज़्यादा हो रहा। तो युवाओं में हार्ट अटैक क्यों हो रहा, तो उनके खान पान की वजह से हार्ट अटैक की समस्याएँ आ रही। क्यों? क्योंकि आजकल युवा क्या करता है, खाने आ, मतलब हेल्दी खाने की अपेक्षा बाहरी खाने को ज़्यादा पसंद कर रहा है। जैसे पिज़्ज़ा हो गया, बर्गर हो गया, चाउमीन हो गई, है ना, और मोमोज़ हो गए। तो ये सारे चीज़ ये सारी चीज़ें कैसी होती है, ऑयली होती है, ये सब तेलों में बनाई जाती हैं। ठीक है। तो तेलों में बनाई जाती है। और कुछ लोग तो डालडे का यूज़ करते हैं। बेसिकली ज़्यादा आप जो ठेले वगैरह लगते हैं वहाँ पर क्या होता है, डालडे का यूज़ करते हैं। अब डालडा क्या होता है, जम जाता है, है ना। तो इन सब चीज़ों को खाने से हमारे शरीर में क्या होता है, कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा हो जाता है। और जब कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा हो जाएगा तो हमारा हार्ट अटैक के चांसेस ज़्यादा बन जाते हैं। ठीक है। तो हार्ट अटैक बहुत ही एक गंभीर समस्या है। तो हमें तो चाहिए हमारे जितने भी युवा लोग हैं उन सबको वर्कआउट करना चाहिए। और ये फास्ट फूड से आप जितना ही दूर हो सकें, जितना ही आप दूर रह सकें, उतना ही आपके शरीर के लिए लाभदायक है। बेसिकली आप कोलेस्ट्रॉल फ्री चीज़ें खाइए।
है ना। अब हम पहचानेंगे कैसे कि कोलेस्ट्रॉल किसमें है या नहीं है? तो देखो, कोलेस्ट्रॉल पहचानने का तरीका है, अगर आप किसी भी ऑयल को या किसी भी ऑयल्स वगैरह को आप बंद बोतल में रख दें, ठीक है, ठंडियों के समय में, अगर वो जम रहा है, है ना, अगर वो जम रहा है तो मतलब उसमें कोलेस्ट्रॉल है, और अगर वो नहीं जम रहा है तो मतलब वो कोलेस्ट्रॉल उसमें नहीं है। तो ये पहचानने का तरीका है। बेसिकली आजकल मार्केट में ऐसे ऐसे ऑयल्स आ गए हैं जो हमारे कोलेस्ट्रॉल फ्री हैं, ठीक है। तो कोलेस्ट्रॉल फ्री चीज़ों को खाएं और आप हार्ट अटैक से बच के रहें। हार्ट अटैक बहुत ही एक गंभीर समस्या है आजकल हमारे डेली लाइफ में, है ना। फीमेल्स में इसके चांसेस थोड़ा कम रहते हैं और मेल्स में इसके चांसेस ज़्यादा रहते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेंशन लेने से, है ना, बहुत ही ज़्यादा अगर टेंशन ले रहा है इंसान तब भी हार्ट अटैक के चांसेस वगैरह बन जाते हैं, है ना। तो हार्ट अटैक से बचने का सिर्फ एक ही उपचार है, या कह सकते हैं एक ही इलाज है कि हम जितना हो सके योगा करें, वर्कआउट करें, मतलब बहुत ही ज़्यादा वर्कआउट करें। आप वर्कआउट करते हैं तो कोलेस्ट्रॉल की समस्या या हार्ट अटैक की समस्या होगी ही नहीं आपको। तो जितना हो सके आप योगा करें। तो आप बेसिकली समझ गए होंगे हार्ट अटैक आता क्यों है। तो हार्ट अटैक तब आता है जब हमारे हार्ट की ब्लड सप्लाई रुक जाती है, यानी जब हार्ट को हमारा, जब हमारे हार्ट को ऑक्सीजनेटेड यानी शुद्ध रुधिर नहीं मिल पाता, तो उस कंडीशन में हमारा हार्ट क्या करता है, काम करना बंद कर देता है और तभी हमें हार्ट अटैक आ जाता है, ठीक है। तो I think सबको समझ में आ गया होगा कि हार्ट अटैक आता कैसे। मैंने बहुत ही एकदम इजी वर्ड्स में आप सबको बता दिया। एक छोटा सा टॉपिक था हार्ट अटैक के बारे में, सबको समझ में आया होगा, ठीक है। तो अगर आपको समझ में आया और वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा। और हार्ट अटैक से संबंधित अगर आपको कोई प्रॉब्लम्स है तो आप कमेंट करके सारी चीज़ें बता सकते हैं, ताकि मैं और नए वीडियो इस पर बना सकूं। Thank you for this class.